यस सरकार नमस्कार, माहौल जबरदस्त शानदार। सरकार लास्ट दो cases GST ethics, I think समझ में आया बेटा, लास्ट दो केस जो हमने पढ़े वो। अब सर केस नंबर 3 एंड 4 अब हम पढ़ने वाले सरकार। पर पॉइंट ये सर कि आपने अगर नोट किया हो तो हमने जो ऑफेंसेस पेनल्टीज में बोगस बिल के ट्रांजेक्शन पढ़े, जो हमने अदर पेनल्टीज के प्रोविजंस पढ़े, सर मोर और लेस वही बातें यहाँ पे कही हुई है। सर जो हमने प्रोविजंस जीएसटी के पढ़े हुए उन्हीं को यहाँ पे इंटरप्रेट करके इंप्लीमेंट किया हुआ है कि किन किन चीजों को आपको ध्यान रखना पड़ेगा। I hope समझ में आ रहा है। आइए मालिक हम चालू करते हैं केस स्टडी नंबर 3। मस्त पॉइंट है सर, देखना ध्यान से, अच्छा सब अच्छा केस है बेटा। Fact of the case, ABC and associates LLP, जिसको प्यार से हम बोलेंगे क्या ABC, a firm of CA was empanelled with commissioner of GST for appointment as special auditor under section number 66। याद आया बेटा स्पेशल ऑडिट? और भाई स्पेशल ऑडिट में क्या होता है सर, कमिश्नर के पास पावर है कि अगर किसी असेसी को सर असिस्टेंट कमिश्नर या उसके अबोव रैंक वाले ऑफिसर को लगता है कि इसने वैल्यू से डिक्लेयर नहीं किया है या इसने आईटीसी सही नहीं ले रखा है, तो ऐसे केस में वो officer after taking permission from the commissioner special audit का ऑर्डर दे सकता है बेटा। हाँ है ना भाई, वो स्पेशल ऑडिट कौन करेगा, सीए करेगा या कॉस्ट अकाउंटेंट करेंगे। पर sir those should be nominated by commissioner. तो कमिश्नर क्या करता है बेटा, एक सीए फर्म्स का सर एम्पेनलमेंट करके रखता है बेटा कि ये जो मेरे एम्पेनल्ड सीए फर्म्स है जो एलिजिबल है उन्हीं को मैं, उन्हीं में से एक को मैं अपॉइंट करूंगा बच्चों। तो आपकी फर्म एम्पेनल्ड है for appointment as special auditor under section 66। Very good. X Limited, a registered person under GST, was selected by the office of the commissioner for special audit. Sir, special audit के लिए उसको सेलेक्ट कर लिया गया है under section number 66 for the financial year, for a financial year on account of irregularities noticed during the scrutiny of the returns. सरकार एक्स लिमिटेड की बुक्स ऑफ अकाउंट में मामला गड़बड़ था बेटा, इसलिए उसको सेलेक्ट कर लिया गया ऑडिट के लिए बेटा। अब ABC was appoint, was nominated by the office of the commissioner for a special audit of X Limited. Assume that the following events unfolded in relation to the appointment and the audit procedure. भाई साहब ABC को अपॉइंट, अपॉइंट किया एज एन ऑडिटर और उन्होंने क्या कारनामा किया ऑडिट के टाइम पे, देखना ध्यान से। The appointment of the special auditor was based on undertaking furnished by the firm that the partners of the partners or any of the relatives are not directly or indirectly related to the auditee बेटा। ऑब्वियसली सर जब भी ऑडिटर अपॉइंट होता है तो सर ऑडिटर को उससे पहले डिक्लेरेशन लिया जाता है कि जिसकी, जिस कंसर्न की हम ऑडिट करने जा रहे हैं उससे हमारा कोई रिश्ता नहीं है, ना ही हमारा डायरेक्टली या इनडायरेक्टली कोई रिलेशन है बेटा उनसे।
However, while submitting the declaration in relation to such appointment, if ABC fails to disclose the fact that spouse of one of the partners of ABC is working under full-time employment as head of tax department of the auditee, that is X Limited, तो what will be its implications? मतलब क्या हुआ साहब, जब अपॉइंटमेंट किया ABC का, सीए फर्म का, किसके लिए, X Limited का इंटर, अ, का स्पेशल ऑडिट करने के लिए, तब उसने बताया ही नहीं कि जो फर्म के हमारे पार्टनर है उसकी वाइफ वहां पर टैक्स डिपार्टमेंट की हेड है। तो सर ये उसने डिस्क्लोज नहीं किया, तो इसके इंप्लीकेशन क्या होंगे सर? सबसे पहली बात, चलो बाकी के इश्यू हम पढ़ने से पहले ये देख लेते हैं सर। सर एक तरह से उस सीए ने क्या किया, फॉल्स इंफॉर्मेशन दिया, false undertaking submitted before the office of the commissioner under GST and the audit engagement undertaken on the basis of such undertaking. आपने अंडरटेकिंग दिया कि हम रिलेटेड नहीं है, फिर भी रिलेटेड, आप रिलेटेड थे फिर भी रिलेटेड नहीं हो, ऐसा आपने डिक्लेरेशन दिया। क्लियर? तो ऐसे केस में क्या होगा, सबसे पहली बात तो प्रोफेशनल मिसकंडक्ट तो है ही बच्चा। क्लियर? और सर ऐसे केस में जो आपने डिक्लेरेशन दिया है फॉल्स, उसके लिए क्या होगा, देखना ध्यान से। The essential terms of the appointment as special auditor included that the partner or any of the relatives of the partner are not directly or indirectly linked to X Limited, that is the auditee, and if spouse of one of the partners of the ABC working as a head of the tax department of the auditee, तो सरकार इसका मतलब आप रिलेटेड थे पर आपने डिक्लेरेशन सही नहीं दिया। Non disclosure of the said fact in the undertaking and other engagement documents and accepting such engagement tantamount to submission of false undertaking by a CA firm to the government authorities. अब उसने क्या किया, रॉन्ग इंफॉर्मेशन दिया, फॉल्स इंफॉर्मेशन दिया to the CA firm, uh, by the CA firm to the government. Further, a question may be raised about the independence of the audit team. मतलब सर आपका रिलेशन है तो हमको आपने जो ऑडिट किया है उसकी सर यू नो, uh, ऑडिट क्यों करते ताकि विश्वास हो पाए, तो अब हमें उस ऑडिट टीम का इंडिपेंडेंस पे ही शक होने लग गया बेटा। Considering the fact that spouse of one of the partners of the firm is holding a key position in X Limited, that is the auditee, इसलिए उसने जो ऑडिट किया है उसी पे क्वेश्चन खड़ा हो जाए कि सही ऑडिट है कि नहीं बेटा। Okay done. Second point, second और थर्ड दोनों साथ में पढ़ना बेटा, पहले सेकंड पढ़ेंगे फिर third obviously. Material discrepancies in the valuation of stock transfer related to, uh, transfer to related parties. मतलब सर वैल्यू ऑफ स्टॉक में एक्स लिमिटेड ने क्या किया, अपने रिलेटेड पर्संस को, रिलेटेड पार्टीज को सप्लाई किया और उसमें material discrepancies were found in the valuation of stock transfer to related parties by the auditee were noticed by ABC. ABC ने स्पेशल ऑडिट करते वक्त देख लिया, नोटिस भी किया कि साहब यहाँ पे वैल्यूएशन में गड़बड़ है। If ABC fails to disclose these material discrepancies in the audit report submitted to the commissioner office, what will be its implication? मतलब इसने irregularities find कर ली पर इसने कमिश्नर को बताया नहीं साहब, ऑडिट रिपोर्ट में लिखा ही नहीं कि ऐसा वैल्यूएशन में इशू है, तो क्या होगा इसका implication? Second question, third question भी साथ में पढ़ लो बेटा।
The input tax credit claimed by X Limited, that is the auditee, under form number GST ITC 01. Sir ITC 01 याद है बेटा क्या होता है? फॉर्म नंबर जीएसटी आईटीसी 01 क्या होता है बेटा? जब आप मान लो कंपोजिशन स्कीम से रेगुलर स्कीम में आ रहे हो या एग्जिम गुड्स से आप टैक्सेबल हो गए बेटा, आप अनरजिस्टर्ड से रजिस्ट्रेशन कर रहे हो, तो स्टॉक का क्रेडिट जो मिलता है बेटा, वो स्टॉक का स्टेटमेंट आपको सबमिट करना पड़ता है in form number GST ITC 01। अब सर द आईटीसी पढ़ना, the ITC claimed by X Limited, that is the auditee under ITC 01, was certified by one of the associates of firm of ABC in favor of X Limited. Sir ABC का कोई एसोसिएट फर्म था बेटा, उसने ही सर्टिफिकेट दिया था बेटा। Such certificate was based on incorrect facts. ओ लो साहब, आईटीसी लिया और वो भी गलत आईटीसी लिया, और ये सर्टिफिकेट भी लिया सीए का, वो भी गलत था बेटा सर। और जिस फर्म ने सर्टिफिकेट दिया वो ABC जो ऑडिटर था यहाँ पे उसका रिलेटेड पर्सन था, मतलब उसका कोई एसोसिएट फर्म था बेटा। Such certificate was based on incorrect fact and against the eligibility criteria for the input tax credit as per section 18. Credit नहीं मिलना चाहिए फिर भी ले लिया साहब। However, if ABC fails to exercise the due diligence and the certificate is taken on record by ABC as an audit procedure and is relied upon at the time of finalization of the audit report and submission of finding, what will be its implications? मतलब ABC ने क्या किया बेटा, जब ऑडिट किया स्पेशल ऑडिट, उस टाइम पे उसको ये पता पड़ा कि इसने गलत स्टॉक स्टेटमेंट सबमिट करके सीए फर्म से भी गलत सर्टिफिकेट लेके और फिर आईटीसी लिया, ये बात पता पड़ गई किसको, ABC को। पर इसने अपना ड्यू डिलिजेंस अपनाया नहीं, इसने फॉलो नहीं किया ड्यू डिलिजेंस, और सर उस सर्टिफिकेट को ही मान लिया कि सही है उसके अंदर जो भी लिखा हुआ, और आईटीसी जो लिया वो सही लिया बेटा। मतलब आपको अपॉइंट क्यों किया भाई, स्पेशल ऑडिट करवा क्यों रहा है गवर्नमेंट आपसे? ताकि जो इसने गलत क्रेडिट लिया है उसका पकड़ा पाओ, इसने जो गलत वैल्यू डिक्लेयर किया है उसका पकड़ पाओ। ये दोनों ही कारनामे आपने नहीं किए बेटा, तो ऐसे केस में it means you are helping them. इसका मतलब वो सीए फर्म भी हेल्प कर रही है उस असेसी को to evade the tax. And sir if you are helping anybody to evade the tax, तो सेक्शन नंबर 122 सबसेक्शन 3 का पेनल्टी आप पे अट्रैक्ट हो जाएगा। हाँ ना भाई सर। और सेक्शन नंबर 122 सबसेक्शन 3 क्या बोलता है बेटा, कि अगर कोई पर्सन इज एडिंग और helping in committing any offence, तो ऐसे केस में साहब आप भी पेनल्टी के लिए लायबल रहेंगे, सेक्शन 122 सबसेक्शन 3 का बेटा। क्लियर? पढ़िए बेटा। अच्छा, अब यहाँ पे इंस्टीट्यूट ने आंसर क्या दे रखा है बेटा, वो पढ़ना बेटा। अच्छा, अब ये ध्यान रखना, जो पेनल्टी इस केस नंबर 2 के लिए लगेगी वही इंप्लीकेशन केस नंबर 3 के लिए भी रहेगा बेटा। तो इंस्टीट्यूट ने क्या है, दोनों के लिए आंसर सेम दिया बेटा, एक ही आंसर दिया, पर हेडिंग के अंदर और इस कंटेंट के अंदर इन्होंने केवल आईटीसी के लिए जो बात की थी वही लिखी बेटा। पर आप ध्यान रखिएगा यहां पर इस क्वेश्चन का आंसर, ये जो आंसर दे रखा है ये आंसर दोनों के लिए सेम आंसर है, पॉइंट नंबर 2 और पॉइंट नंबर 3 के लिए बेटा।
ओके बच्चों, क्लियर? तो अभी ये जो हम सॉल्यूशन पढ़ रहे हैं, ये जो हम देख रहे हैं कि इसमें इंप्लीकेशन क्या रहेगा, ये पॉइंट नंबर 2 और 3 दोनों का कॉमन सॉल्यूशन है। Sir, ABC audit team did not exercise due diligence to ascertain that ITC availed by X Limited is not in compliance with GST provision. मतलब आपने जो आईटीसी लिया वो सही नहीं है। Instead, ABC relied on certificate issued by its own associate firm which justified the incorrect ITC claimed by X Limited. In such a scenario, both ABC and associate firm which issued the certificate to justify the ITC were aiding or abetting X Limited in wrongful availment of credit, which is also an offense punishable under pen-, uh, pen-, punishable with penalty under section number 122 subsection 3. This offense may also be punishable with imprisonment. हाँ है ना भाई, हमने पढ़ रखा ना बेटा। सर अगर amount of tax involved exceeding rupees 2 crore है, अरे याद, याद आया बेटा जेल के प्रोविजंस बच्चों, तो sir and fine under section number 132 subsection number 1. Clear, depending on the amount of default involved and subject to specified condition. Further, ABC as well as its associate firm may be held guilty of professional misconduct. Clear, done. अच्छा, अब इन्होंने जो बातें लिखी वो केवल आईटीसी को लिखी लिखी बेटा। अब आप सेम बात इसके लिए भी समझ लो बेटा, अगर मटेरियल डिस्क्रिपेंसी वैल्यूएशन के केस में थी और इसने रिपोर्ट नहीं किया उसको, इसने डिस्क्लोज नहीं किया उस मटेरियल डिस्क्रिपेंसी को, तो again sir they are helping them to evade the tax, तो अगेन सेक्शन नंबर 122 सबसेक्शन 3 का पेनल्टी लगेगा बेटा, जेल के प्रोविजन भी अट्रैक्ट होंगे 132 सबसेक्शन 1 वाले बेटा, एंड सर प्रोफेशनल मिसकंडक्ट भी है। तो मतलब इंप्लीकेशन दोनों ही केस में सेम थे बेटा। क्लियर? तो यहाँ पे जो लैंग्वेज लिखी वो केवल आईटीसी के लिए लिखी, आप स्टॉक वैल्यूएशन का भी सेम पॉइंट समझेगा। आइए केस नंबर 3, पहले केस नंबर 3, सॉरी केस नंबर 4 मतलब, तो आप चाहे ना सर तो ऐसा भी कर सकते हैं अपने बुक के अंदर, यहाँ पे लिखो 2 एंड 3 का इंप्लीकेशन बेटा, और यहाँ लिख दो फोर्थ का इंप्लीकेशन बेटा। चलिए, ABC receives a consideration of rupees 5 lakh from X Limited in the name of special audit conducted. ओ हो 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 भाई साहब, ये सीएफएम को अपॉइंट किसने किया सर? कमिश्नर ने नॉमिनेट किया है। कमिश्नर सर इनकी फीस फिक्स करता है और डिपार्टमेंट ऑडिट फीस देता है। ये हमारी सीएफएम ABC भाई साहब ने क्या किया, वो क्लाइंट जिसके ऑडिट करने गए थे, वो असेसी जिसके ऑडिट करने गए थे, उससे फीस ले ली रहे, मतलब रिश्वत ही तो है बेटा ये। हाँ है ना भाई, 5 लाख रुपए की फीस। तो साहब receiving consideration for special audit from auditee, मालिक इसका इंप्लीकेशन क्या होगा सर? सिंस आपको पता है जीएसटी में अगर किसी ऑफेंस के लिए कोई स्पेसिफिक पेनल्टी नहीं दे रखी है तो जनरल पेनल्टी लगेगी। जनरल पेनल्टी सेक्शन नंबर 125 की पेनल्टी इस पे लग जाएगी बेटा। देखिए, The consideration for special audit under section number 66 is payable by the office of the commissioner and cannot be directly recovered from the auditee.
In the present case, the receipt of rupees 5 lakh from X Limited, that is the auditee by ABC, is an offence under the GST provision and the same is liable to penalty under general penalty under section number 125, apart from other penal provisions under GST law. Clear? Further, this is also, this will also have an impact on independence of the auditor बेटा। क्लियर? इसने फीस लिया है, क्लाइंट से पैसा ले लिया बेटा, मतलब असेसी से पैसा ले लिया, मतलब सर कहीं ना कहीं रिश्वत हो गया बेटा ये, तो इसने जो ऑडिट किया उस पर भी सवाल खड़ा हो जाएगा कि ऑडिट सही है कि नहीं बेटा। क्लियर? डन। इसी के साथ भारत माता की जय। ये केस स्टडी नंबर 3 भी खत्म होता है। अब आई होप समझ में आएगा, इजी पॉइंट था, कोई टफ नहीं था बेटा। आओ बच्चों, केस नंबर 4 जो ना धमाल है बेटा, मस्त पढ़ते हैं, मस्त वाला point. Case study number 4, facts of the case. सबसे पहला, A limited is engaged in, ध्यान देना बिजनेस समझना, A limited is business is engaged in the business of manufacturing cotton yarn. Okay साहब, कॉटन यार्न बनाता है बेटा ये। Wherein cotton is the principal raw material in the manufacturing process obviously. The price of cotton varies depending on the market conditions and is dependent on various external factors बेटा। ठीक है, प्राइस वेरी करता रहता है कॉटन का, which is the principal element in cotton, uh, cotton yarn बेटा obviously. Mister X is a tax consultant of A limited. Okay भाई साहब, ए लिमिटेड कंसल्टेंट कौन है? एक्स। ये बेचारा एक्स ही फंस रहा है हर केस में बेटा। Mister X advises A on GST compliances. X is not a CA बेटा। देखो सीए लोग गलत काम नहीं करते बेटा, बस वो ऑडिट वाले केस में, पिछले वाले केस में गलत कर दिया, हो गया इंसान। In order to meet expansion related expenditure, A limited sought a term loan and working capital loan from banks. A limited ने लोन के लिए अप्लाई किया अपने बिजनेस एक्सपेंशन के लिए बेटा। As per the bank, the turnover and profitability criteria of A Limited were not meeting the benchmark of the bank for sanction of any loan facility बेटा। मतलब ए लिमिटेड का टर्नओवर भी कम था, प्रॉफिटेबिलिटी भी कम थी बच्चा, तो उसने बोला कि नहीं नहीं हम तो लोन नहीं देंगे। तो इन्होंने दिमाग लगाया कि टर्नओवर को कैसे बढ़ाया जाए, तो बोगस बिल इशू किया, देखना ध्यान से। Accordingly, the following actions were undertaken by Mister X, being the tax consultant of, of A Limited. अब ए को लोन लेना था बेटा, उसने क्या किया, अब साहब बैंक तो लोन दे नहीं रहा बेटा, अब एक्स से बात करी, भाई टर्नओवर बढ़ाना है, प्रॉफिट बढ़ाना है, कुछ तो दिमाग लगा, तो बोगस बिल का ट्रांजेक्शन करवाया। अब देखना बोगस बिल का ट्रांजेक्शन कैसे करवा रहा मिस्टर एक्स। तो ये जो केस स्टडी है मोटा मोटी हमने जो बोगस बिल के पॉइंट पढ़े वही है sir. A separate entity B limited, पर इसमें ट्रांजेक्शन सीखना मजा आएगा बेटा आपको, तो जीवन में कभी गड़बड़ करने तो ध्यान रहेगा। <laughs> A separate entity that is B Limited was incorporated and directors of A Limited were appointed as director in B Limited also बेटा। सर एक डमी कंपनी बनाई, एक और कंपनी बना दी साहब जिसका नाम क्या था, बी लिमिटेड, और उसके डायरेक्टर वही थे जो ए के थे बेटा। This assured that, this ensured that control of B Limited remains with the director of A Limited. Same director तो कंट्रोलिंग रहेगा बेटा, कोई दूसरा डिसीजन नहीं हो पाएगा। Further B Limited obtained GST registration as a manufacturer of yarn. Okay, B ने क्या किया बेटा, रजिस्ट्रेशन ले लिया as a manufacturer of yarn.
Wherein Mister X assisted B Limited in obtaining GST registration बेटा, सब काम तो एक्स ही कर रहा था बेटा, उसने जीएसटी रजिस्ट्रेशन ले लिया बेटा। Mister X obtained registration providing fake documents for registration. पहला ऑफेंस तो ये हो गया बेटा कि रजिस्ट्रेशन जो लिया वो फेक डॉक्यूमेंट के बेस पे लिया बेटा, है ना। चलो इसका इंप्लीकेशन बताता हूं मैं आपको बेटा। First GST implication, GST registration of B Limited sought on the basis of fake document. आप कोई भी फेक डॉक्यूमेंट अगर सबमिट करते हो तो सेक्शन नंबर 122 सबसेक्शन 1 क्लॉज नंबर 12 का ये ऑफेंस है बेटा, और ऐसे केस में सर पेनल्टी लगेगा बेटा, सर एंड पता है सर ऐसे केस में जेल भी लगेगी बेटा, देखना ध्यान से। Furnishing of false information with regard to registration particulars is an offence liable to penalty under under GST law. Mister B, uh, sorry, thus B Limited जिसने फेक डॉक्यूमेंट दिए is liable to penalty under section 122 subsection 1 clause number 12। तो सर सेक्शन 122 सबसेक्शन 1 क्लॉज नंबर 12 का पेनल्टी इस पे लगेगा। सर आओ मालिक, ये तो फेक डॉक्यूमेंट के बेस पे रजिस्ट्रेशन लिया उसका बेटा। Subsequently A Limited started issuing tax invoices for supply of yarn to B Limited. मतलब A Limited ने इनवॉइस इश्यू किए for supply of yarn to B Limited बेटा। ओके सर, मतलब सर ए लिमिटेड ओरिजिनली क्या करता था बेटा, कॉटन यार्न बना रहा था बेटा, क्लियर, जिसमें कॉटन काम आता है इनको। अब इन्होंने बी लिमिटेड एक कंपनी बना दी बेटा, और सर ए लिमिटेड ने बिल इश्यू करना शुरू कर दिया किसको, बी को सेल का बेटा, कॉटन यार्न बेच रहा है बेटा। अब बी आगे क्या करेगा, वापस सेम के सेम गुड्स बेच देगा बेटा, ट्रेडिंग कर रहा है एक तरह से बेटा, ये मान लेंगे। सर पढ़ना वापस है, subsequently A Limited started issuing tax invoices for supply of yarn to B Limited. However there was no actual movement of the goods by A Limited to B Limited. केवल बोगस बिल इश्यू कर रहा है ए से बी को, ताकि ए का टर्नओवर बढ़ जाए और ए एलिजिबल हो जाए लोन के लिए बेटा बैंक से। The tax invoices were issued and the same were reported in GST returns filed by A. Further, B Limited availed the ITC of all such tax invoices reported by A Limited. The finished goods related to such tax invoices were sold in the local market by A Limited in cash without charging any GST and without issuance of tax invoice बेटा। मतलब ए के कस्टमर ऐसे हैं जिनको बिल की जरूरत नहीं होती है, वो बिल इश्यू नहीं करता है और कैश में पेमेंट ले लेता है और कोई टैक्स इनवॉइस इश्यू नहीं किया बेटा। इसकी वजह से क्या हो रहा है बेटा, है ए के जो कस्टमर थे वो ऐसे थे जो सर विदाउट बिल गुड्स लेते थे, विदाउट बिल सेल करता था, कैश में ट्रांजेक्शन होता था, इसकी वजह से उसका टर्नओवर कम दिख रहा था बेटा। तो इसने क्या किया, कस्टमर को बेचा तो कैश में ही, दो नंबर में बेटा, पर टर्नओवर दिखाने के लिए बी लिमिटेड को बिल इश्यू कर दिया और उस बिल के बेस पे बी लिमिटेड क्रेडिट ले पा रहा है बेटा। हाँ है ना भाई। तो कस्टमर थे अनरजिस्टर्ड या जो भी लोग थे जिनको इसने गुड्स बेचा है, without issue of any tax invoice, कोई टैक्स चार्ज नहीं किया और उस पर सर उनको माल सप्लाई कर दिया, पर वो टर्नओवर को रिपोर्ट करने के लिए इसने क्या किया, वो बिल उन कस्टमर को नहीं दिए और वो बिल दे दिया इसके, इसने किसको, बी लिमिटेड को, जिसने उसके बिल के बेस पे क्रेडिट ले लिया।
अब आगे क्या हुआ, बी लिमिटेड इंस्टीट्यूट इश्यूड इनवॉइस। अब बी ने जो, अ, बिल लिए बेटा, अब बिल जो ले लिया वो तो स्टॉक, अब उसने परचेस कर लिया एक तरह से बेटा माल ऑन रिकॉर्ड। अब वो जब तक सेल नहीं करेगा तब तक स्टॉक दिखेगा बेटा उसका। अब क्या होगा आगे, B limited issues tax invoice, issued tax invoices for provision of certain services to A limited in the form of testing of cotton, repair and maintenance of machinery installed at A limited apart from other services. ओहो हो, अब सब क्या हुआ, मेरी बात को समझने की कोशिश करना बेटा, मैं समझा देता हूं बेटा। ए लिमिटेड ने क्या किया, बी लिमिटेड को यान बेचने का बिल इशू किया। ओके, बी लिमिटेड ने क्या किया होगा बेटा, इसके बिल के बेस पे आईटीसी अवेल कर लिया बेटा। क्लियर। अब एक्चुअली गुड्स तो बी के पास आया नहीं बेटा, अब आईटीसी इसने अवेल कर लिया, अब आईटीसी अवेल कर लिया तो इस आईटीसी करेगा क्या बेटा? क्लियर। तो दिमाग लगाया इन्होंने बेटा, क्या वापस बी ने ही ए को बिल इशू कर दिया, किसका, सर्विसेज का। अब मैंने, अब बी ने ए को सर्विस दी है, अब इसका कोई प्रूफ तो होता नहीं, होता नहीं सर्विसेज का ना यार। कंसल्टेंसी का बिल लिख दिया sir, testing of cotton, cotton yarn जो बनाया या कॉटन जो बनाया उसका टेस्टिंग का बिल लिख दिया, रिपेयरिंग ऑफ मशीन का बिल लिख दिया, जबकि एक्चुअली कोई सर्विसेज बी ने ए को प्रोवाइड नहीं करी थी। इससे क्या हुआ, इधर बी का आउटवर्ड सप्लाई ऑफ सर्विसेज हो गया, और सर जो बिल पे जीएसटी लगाया होगा बी ने ए के लिए, वो ए क्या ले लेगा, उसका आईटीसी ले लेगा बेटा। सपोज 10 करोड़ का ओरिजिनली ए ने बी को बिल लिखा था, उस पे जीएसटी था मान लो 18%, इट कम्स टू 1.8 करोड़ बेटा। क्लियर। अब 1.8 करोड़ का जीएसटी वाला अमाउंट बी के पास पहुंच गया, इधर 1.8 करोड़ की लायबिलिटी आ गई ए लिमिटेड की, उसका टर्नओवर 10 करोड़ से बढ़ गया बेटा। बी लिमिटेड ने क्या किया, 1.8 करोड़ का क्रेडिट ले लिया बेटा। अब मालिक बी लिमिटेड क्या कर रहा है बेटा, इसमें से लगभग लगभग मान लो 90%, 90% होता है मतलब 10 करोड़ का 90% 9 करोड़, 9 करोड़ के सर्विसेज के इनवॉइस इश्यू कर दिए बेटा, जिसपे जीएसटी का अमाउंट था कितने का सर, 9 करोड़ पे 18% लगा दो बेटा, 1.62 करोड़ बेटा, 1.62 करोड़ का जीएसटी का टैक्स का अमाउंट बिल भी लिखा बेटा किसने, बी लिमिटेड ने किसको, ए लिमिटेड को। मतलब 10 करोड़ का यान सप्लाई किया, डमी यान, एक्चुअल लाइन, अ, यान था ही नहीं, ए ने बी को सर, और उस पे जो जीएसटी था उसका क्रेडिट ले लिया किसने, बी लिमिटेड ने। अब बी ने क्या किया, कंसल्टेंसी का बिल लिख दिया किसको, कंसल्टेंसी या कोई भी सर्विस का बिल लिख दिया कितने का, 9 करोड़ का किसको, ए लिमिटेड को बेटा। अब ये सर्विसेज का जो बिल था उस पे जीएसटी लगाया 1.62 करोड़ का, तो ले देके 1.62 करोड़ का आईटीसी ले लिया किसने? ए लिमिटेड ने बेटा। हाँ है ना भाई? तो सर कुल मिला के सर इधर से गुड्स घुमा और इधर से सर्विसेज वापस आई और सर 1.8 की जो लायबिलिटी थी उसमें से 1.62 तो वापस अपने पास आ गया क्रेडिट की फॉर्म में बेटा। क्लियर? अब बचा क्या? 18 लाख का बेटा। हाँ है ना भाई? अब इधर बी लिमिटेड भी कौन है? अपनी कंपनी बेटा। अब इसने क्या किया मैं तुम्हें समझा देता हूं बेटा, जो ऑन रिकॉर्ड यान इसको रिसीव हो गया था किसको? बी लिमिटेड को बेटा। इसने यान को ये दिखा दिया कि यान खराब हो गए पड़े पड़े, और यान खरीदा था कितने में? 10 करोड़ में, और आगे सर केवल 1 करोड़ में वो सारे यान बेच दिए बेटा, लॉस से बेच दिए बेटा, ऐसा दिखा दिया इसने ऑन रिकॉर्ड बेटा। तो 1 करोड़ का सेल दिखाया, 10 करोड़ के माल को 1 करोड़ में बेच दिया, मतलब 1 करोड़ पे लायबिलिटी आएगी बेटा आपकी। तो अब 1 करोड़ पे लायबिलिटी आएगी 18 लाख की, 18 लाख का क्रेडिट आपके पास वैसे ही बच गया था बच्चा। क्लियर? वो 18 लाख का क्रेडिट इसने यूज कर लिया बच्चे। हाँ है ना भाई? अब देखना पॉइंट नंबर 3 को पढ़ना, मजा आ जाएगा सर। प्लानिंग समझे बेटा? B Limited issues tax invoices for provision of certain services to A Limited in the form of testing of cotton, repair maintenance of machinery installed at A Limited, apart from other services. ठीक है साहब। However, no such services were actually provided by B to A. केवल डमी था बेटा, क्रेडिट इधर से उधर पास ऑन करने के लिए। The input tax credit appearing in the books of account of B Limited, which was availed on the basis of fake yarn invoices, was utilized by B Limited at the time of discharging GST liability in relation to alleged tax invoices issued against provision of services to A. तो सर 1.8 का इसने क्रेडिट लिया था बेटा, 1.8 के क्रेडिट में से 1.62 करोड़ तो क्रेडिट लायबिलिटी में काम आ गया। लायबिलिटी मतलब वो का वो बिल लिख दिया इसने सर्विसेज का किसको? ए लिमिटेड को। तो 1.82, 1.80 करोड़ जो इसके पास आईटीसी था उसमें से 1.62 क्रेडिट काम आ गया फॉर पेइंग लायबिलिटी, और वो 1.62 करोड़ का क्रेडिट ए ने ले लिया। मतलब ए ने सेल भी दिखा दी, ए ने परचेज भी दिखा दी बेटा। सेल भी होगी डमी, परचेज भी होगी डमी बेटा। तो क्या हो गया बेटा? सेल तो क्या गुड्स, परचेज क्या सर्विसेज। क्लियर? तो एक्चुअली इसका टर्नओवर क्रॉस हो गया कितना सर, जो बैंक को चाहिए था लोन देने के लिए बेटा। Further B Limited issues tax invoice for sale of yarn, क्योंकि सर बी लिमिटेड पास यान तो पहुंच गया ना 10 करोड़ का बेटा। अब 10 करोड़ का अगर यान इसके पास पहुंच गया है बी के पास, तो या तो स्टॉक में दिखाओ का है, कल को ऑफिसर आ गया वेरीफाई करने, स्टॉक तो मिलेगा नहीं बेटा, पकड़ में आ जाएंगे। तो इन्होंने क्या दिखाया कि वो यान हमने बेच दिया है। अब बेच दिया तो 10 करोड़ का यान था, कितने में आके देखो बताओ, देखना ध्यान से। Further B Limited issues tax invoices for sale of yarn which were allegedly purchased by purchase from A Limited, जो बोगस परचेज किया था, to other group entities to ensure that the stock of yarn becomes zero in the books of account at the year end बेटा। 10 करोड़ का यान खरीदा और थोड़ा थोड़ा बेचता गया और अपनी ग्रुप कंपनी को बेचा, पर ताकि स्टॉक जीरो हो जाए बेटा। The tax invoices were issued at the rate lowered by 90% of the actual tax invoices received from A Limited, contending that quality of yarn had deteriorated during the storage. बच्चा सर 10 करोड़ का यान 1 करोड़ में बेच डाला बेटा, ये बोल के कि यान खराब हो गया इसलिए वैल्यू कम हो गई और हमने कम वैल्यू पे बेच दिया बेटा, तो इसका स्टॉक भी जीरो हो गया। जो आईटीसी उधर से यहाँ पे आया था, ए से बी के पास आया था, वो आईटीसी का 90% आईटीसी वापस ए के पास पहुंच गया बेटा, तो एक्चुअली ए की लायबिलिटी आई नहीं बच्चा, क्लियर। और इधर 18 लाख का ग्रुप कंपनी को बिल लिख दिया, ग्रुप कंपनी क्या करेगी, उस बोगस बिल, बिल के बेस पे क्रेडिट ले लेगी बेटा, बचे हुए, बचे हुए क्रेडिट का बेटा। तो सर ऐसा गेम जमाया इन्होंने बेटा। Mister X was aware of the aforesaid action of A Limited and B Limited, वो कंसल्टेंट को सब पता था बेटा। Further the GST returns were filed by Mister X for both the companies. ये फेक बिल के जो टैक्सेस थे इसका रिटर्न एक्स ने ही फाइल किया बेटा दोनों कंपनी का। A Limited approached Mister P, a practicing charteredaccountant, to issue relevant certificates to the bank certifying the turnover of A Limited and B Limited as a genuine turnover to ensure that the required loan amount is sanctioned to A Limited. साहब अब वो A Limited के मालिक कहाँ पहुंचे? मिस्टर पी जो एक सीए फर्म है बेटा, ये प्रैक्टिसिंग सीए बेटा, उसके पास पहुंचे कि भाई आप सर्टिफिकेट दो कि हमारा जो टर्नओवर है ए लिमिटेड और बी लिमिटेड वो बिल्कुल जेन्युइन टर्नओवर है, ताकि बैंक हमको लोन दे दे। A Limited elaborated the entire arrangement made by it with regard to B Limited. अच्छा, ए भी, ए ने क्या किया, जो सीए साहब थे उनको सारी डिटेल दी कि हमने ये ट्रांजेक्शन ऐसे ऐसे किया है, हमारे बीच में एक्चुअली ट्रांजेक्शन कुछ हुआ नहीं, बोगस बिल के थ्रू हमने ये सब कारनामा किया है। Mister P apprised A Limited of the following GST implication that may arise in the given case बेटा। अब मिस्टर पी जो सीए है, आप लोगों ने तो पढ़ रखा है बेटा, आप सीए लोग, आपने बताया उस कंपनी को कि भाई साहब तुम जो ये कारनामा कर रहे हो उसके इंप्लीकेशन ये है। फर्स्ट जो मैं ऑलरेडी बता चुका हूं कि आपने जो रजिस्ट्रेशन लिया है बी लिमिटेड ने on the basis of fake document, तो सेक्शन 122 सबसेक्शन 1 क्लॉज नंबर 12 में कवर होता है और ये ऑफेंस है बेटा। Second, issuance of tax invoice without actual supply of goods और सर्विसेज बच्चा। अच्छा, फेक इनवॉइस पहले ए ने, ये रहा बेटा, ए लिमिटेड ने 10 करोड़ के यान के फेक इनवॉइस लिखे किसको, बी को बेटा। अरे हाँ है ना मालिक, देखना ध्यान से। ओके सर, सबसे पहला ए ने बिल लिखा 10 करोड़ का यान को किसको, बी लिमिटेड को, जिसमें 1.8 करोड़ क्या था बेटा, आईटीसी था बेटा। अच्छा 1.8 करोड़ 10 करोड़ तो मैंने फिगर लिखे जस्ट आपको समझाने के लिए बेटा। तो फर्स्ट बोगस बिल तो ये हो गया। सेकंड बोगस बिल बी ने लिखा किसको, ए को 9 करोड़ की सर्विसेज का बेटा। थर्ड बी ने अपनी ग्रुप कंपनी को रिमेनिंग जो 18 लाख का बिल लिखना था बेटा, अपनी ही ग्रुप कंपनीज को इनवॉइस लिखा, हाँ है ना भाई, रिमेनिंग 1 सीआर का बच्चा, सो दैट 18 लाख का जो आईटीसी बचा हुआ था वो भी आगे पास होना जाए अपनी ग्रुप कंपनी को बेटा। तो sir what happened, B limited issued the invoices to its group companies for rupees 1 CR. ये भी बोगस बिल था बेटा एक तरह से, एक्चुअल सप्लाई तो कुछ हुआ नहीं। तो sir these were the fake invoices which were issued, however actual supply कुछ भी नहीं हुआ। तो ऐसे केस में the aforesaid actions are liable for penal action under section number 122 subsection 1 clause number 2। आपको पता है बेटा, ऑलरेडी हम दो तीन बार बात कर चुके हैं, बोगस बिल के केस में एक्चुअल सप्लाई नहीं हुआ इसलिए सेक्शन नंबर 74 का लायबिलिटी नहीं आता क्योंकि टैक्स पेबल था ही नहीं बेटा, बोगस बिल था बेटा केवल। पर सेक्शन नंबर 122 सबसेक्शन 1 क्लॉज नंबर 12 का, क्लॉज नंबर 2 का पेनल्टी इन पे लगेगा। 100% of tax involved is the penalty का अमाउंट, ए पे भी, बी पे भी, और बी ने जो एक और बिल इशू किया उसके लिए भी बेटा, हाँ है ना भाई। फर्दर जेल के प्रोविजन सेक्शन नंबर 132 सबसेक्शन 1 के यहाँ भी अट्रैक्ट होंगे अगर अमाउंट इन्वॉल्व। सर याद है बेटा, बोगस बिल के केस में 1 करोड़ से ऊपर भी है तो भी, भी प्रोविजन लगते हैं जेल के बेटा। Third, fraudulent ITC availment. Sir ध्यान दीजिए बेटा, ये बी लिमिटेड ने क्या किया, बोगस बिल के बेस पे क्रेडिट लिया। सेकंड, ये ए लिमिटेड ने भी तो बोगस बिल के बेस पे क्रेडिट लिया, और वो ग्रुप कंपनीज ने भी तो बेटा वो बोगस बिल के बेस पे क्रेडिट लिया होगा बेटा। तो ये सारे लोग जो बोगस बिल के बेस पे क्रेडिट ले रहे हैं, it is also an offence under section 122 subsection 1 बच्चा, हाँ है ना भाई। तो सर सुनना, अब इन्होंने एक्चुअली अगर मैं बी की बात करूं बेटा आपसे, अगर मैं बी लिमिटेड की बात करूं बेटा, तो बी लिमिटेड ने एक्चुअल सप्लाई तो कुछ किया नहीं था बेटा, तो इसकी एक्चुअल लायबिलिटी तो कुछ थी नहीं बेटा, पर इसने आईटीसी लिया बोगस बिल के बेस पे, हम ऑलरेडी बात कर चुके हैं बेटा, बोगस बिल लिया, बोगस बिल दिया, तो ऐसे केस में एक्चुअल सप्लाई कुछ किया नहीं, तो एक्चुअल लायबिलिटी कुछ थी नहीं, एक्चुअल लायबिलिटी नहीं थी तो सर आपने जो आईटीसी रॉन्गली अवेल करके यूज किया उसकी वजह से गवर्नमेंट को कोई short payment, non payment, short levy, non levy हुआ नहीं बेटा। तो सर बी लिमिटेड पे पेनल्टी लगेगा सेक्शन 122 सबसेक्शन 1 क्लोज नंबर 7 वाला बेटा, अब तो याद हो गए ना सर आपको तो। प्लस सर ए लिमिटेड ने क्या किया, बोगस बिल के बेस पे क्रेडिट लिया और इसने अपनी एक्चुअल लायबिलिटी को पे करने में उस क्रेडिट को यूज किया होगा बेटा, हाँ है ना भाई, क्लियर। तो ऐसे केस में इस पे 74 का पेनल्टी लगेगा बेटा। ग्रुप कंपनीज ने भी अगर एक्चुअल लायबिलिटी को पे करने के लिए वो क्रेडिट को यूज किया होगा तो अगेन इन पे भी 74 का पेनल्टी लगेगा, हाँ है ना भाई। और ध्यान देना बेटा, बी लिमिटेड क्या कर रहा है, बोगस बिल ले रहा है, बोगस बिल दे रहा है, तो बोगस बिल इश्यू करने के लिए 122 सबसेक्शन 1 क्लोज नंबर 2 का पेनल्टी, बोगस बिल के बेस पे क्रेडिट लेने की वजह से 122 सबसेक्शन 1 क्लोज नंबर 7 का पेनल्टी बेटा। और जो लोग एक्चुअली जैसे ए लिमिटेड हो गया बेटा, एक्चुअल लायबिलिटी को पे करने में वो क्रेडिट यूज करेंगे, या ग्रुप कंपनी जो एक्चुअल लायबिलिटीज को पे करने के लिए क्रेडिट यूज करेगी उन पे 74 का पेनल्टी लगेगा। हाँ है ना भाई, भारत माता की जय। Sir plus this also an offence under section 132 subsection 1, imprisonment के प्रोविजन यहाँ भी अट्रैक्ट होंगे। मतलब ये सब आप देख रहे होंगे जो हम पढ़ चुके हैं वही यहाँ पे रिपीट हो रहा है बेटा, बस केस बहुत अच्छा बनाया था इन्होंने। Point number 4, incorrect information in GST returns and falsification of books of account. अगर आप सर ए लिमिटेड और बी लिमिटेड क्या करे बेटा, जब उनको पता है कि ये फेक इनवॉइस के ट्रांजेक्शन थे और उसके रिकॉर्ड्स आपने गलत मेंटेन किए, आपने रिटर्न्स जो फाइल किए उसके अंदर सारा ट्रांजेक्शन दिखाया, मतलब आपने सर जीएसटी रिटर्न्स जो फाइल किए were not backed by correct information in terms of supply of goods or services. Knowing that there was no supply of actual goods or services and ITC was also not available, the returns filed by both the companies were wrong. The books of account and financial records were also falsified in terms of information related to sales and inventory बेटा। सब कुछ गलत था बेटा, फ्रॉड था बेटा ये। This act of furnishing incorrect information in GST returns and falsifying financial records is an offense under section 122 subsection 1 clause number 10, and this offense may also be punishable for imprisonment under section 132 subsection 1 बेटा। हाँ है ना भाई, done sir. And last, GST implication on Mister X. ये एक्स हर केस में फंसा है भाई। अब एक्स पे क्या इंप्लीकेशन होंगे? ये थे भाई साहब कौन? कंसल्टेंट, सीए नहीं था बेटा, ये consultant. Sir now he is also abetting. हाँ है ना भाई, ये हेल्प कर रहा ना यार, टैक्स चोरी करने में हेल्प करा बेटा। सेक्शन 132 सबसेक्शन 3 का पेनल्टी इस पे लगेगा बेटा, एंड इंप्रिजनमेंट के प्रोविजन भी इस पे अट्रैक्ट होंगे। अगर कोई ऑफेंस करने में हेल्प करता है आपकी बेटा तो उस पे भी इंप्रिजनमेंट के प्रोविजन अट्रैक्ट होते हैं बच्चों। हाँ है ना भाई, डन। पढ़ लो सर इसको। Mister X being a consultant of A Limited had adequate knowledge of the fraud and willful misrepresentation of the facts in terms of maintaining the financial records and submission of information in GST returns. In fact, Mr. X himself was filing the GST returns and was aware of the fake invoices and ineligible ITC availment by the companies. So Mr. X shall be liable to a penalty in terms of provisions of, of section number 122 subsection 3 in the given case. Since in the given case he had aided, किस लिए पेनल्टी लगा बेटा उस पे? Because he aided or abetted the offense specified above बेटा, and this is also punishable with imprisonment and fine under section 132 subsection 1 depending on the amount of default involved and subject to the specified condition. ठीक है साहब, क्लियर। एंड भाई साहब, if a CA charteredaccountant undertakes the assignment of issuing relevant certificates, मान लो ये सब बोगस बिल के ट्रांजैक्शन हुए, बोगस टर्नओवर था, फिर भी ये पता था सीए को और फिर भी उसने अगर सर्टिफिकेट दिए ताकि उस ए लिमिटेड को बैंक से लोन मिल जाए बेटा, तो क्या होगा, if the CA undertakes the assigning assignment of, अगर वो असाइनमेंट ले लेता है बेटा of issuing relevant certificates to the bank thereby certifying the turnover of A Limited and B Limited, he may be held guilty of professional misconduct. पहली बात तो ये। Further, he shall also be liable to a penalty in terms of section 132 subsection 3, क्योंकि वो भी इस तरह के ऑफेंस में इन्वॉल्व हो गया बेटा, एक तरह से सर्टिफिकेट दिया, मतलब उसको सब पता था फिर भी सर्टिफिकेट दिया बेटा उसने। He aided in abetting the offence. This offence may also be punishable with imprisonment and fine under section 132 subsection 1, depending on the amount of default involved and subject to specified conditions. और सर उस पर भी पेनल्टी के प्रोविजंस प्लस जेल के प्रोविजन अट्रैक्ट होंगे। इसी के साथ भारत माता की जय। और सर ये केस स्टडीज भी खत्म होती है। अब सरकार पूरा सिलेबस शायद आपको समझ में आया होगा। और हाँ, ये जीएसटी एथिक्स जो हमने पढ़ा इसमें कोई नया पॉइंट नहीं पढ़ा हमने, हमने जो पॉइंट पढ़ रखे थे उसी को इंप्लीकेशन हमने देखा। क्या लिखा sir, dear students all the best, put your 100%, क्योंकि सर अपना टाइम आएगा नहीं, अपना टाइम आ गया है। लगा दो अपना पूरा दम। Best wishes for your exams and future endeavours from CA YASHVANT Mangal and team YM Concepts. सरकार एक लाइन मैंने आपके लिए लिखी बेटा, चलो अपनी तकदीर को एक नया मोड़ देते हैं, जी तोड़ मेहनत से मंजिल की कठिनाई को तोड़ देते हैं। भारत माता की जय। ऑल द बेस्ट गाइस। माहौल जबरदस्त शानदार बनाइए, मस्त होके पढ़िए, खुश होके पढ़िए। और हाँ एक बात और सर, यहाँ जो मैंने ये नोट किया है ये ट्रांजेक्शन, अगर इसका फोटो खींचना है please have a click of this slide. अब आप इसको अपने नोट्स में लिख सकते हो, सो दैट आपको ये ट्रांजेक्शन पढ़ते वक्त, केस स्टडी नंबर 4 पढ़ते वक्त आपको हेल्प करेगा। और हाँ, मेरे को ये गट फीलिंग है इस बार कि ये जो का-, चार केस स्टडी पूछी इन्होंने बेटा, उनमें से थोड़ा बहुत प्लस माइनस करके कोई एक केस स्टडी एग्जाम में आएगा, आना चाहिए जीएसटी के पेपर के अंदर, CA final में बेटा। क्लियर? सो अच्छे से पढ़ना बेटा, मस्त होके पढ़ना, खुश होके पढ़ना, which is very much important. All the best guys, love you lot, take care, thank you for believing in, in us. I hope I made justice with your time. All the best guys, माहौल जबरदस्त शानदार, थैंक यू सो मच।